नमस्कार, भारत होम्योपैथी के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ irregular periods क्या होते हैं। सबसे पहले आपका ये जानना ज़रूरी है कि हर महिला की जो बॉडी है वो अलग-अलग होती है, हर महिला के काम करने का तरीका अलग-अलग होता है, इसलिए ऐसा कोई फिक्स पैटर्न नहीं है कि आपको पीरियड इतने दिन के गैप पर ही आएगी या फिर इतने दिनों तक ही आएँगी। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि नॉर्मल पीरियड क्या होता है, ताकि आपको ये समझ आ जाए कि अगर आपका पीरियड नॉर्मल की डेफिनेशन में नहीं आ रहा है, यानी कुछ ना कुछ गड़बड़ है, आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है। जो नॉर्मल की डेफिनेशन है उसमें एक महिला को पीरियड 21 दिन से लेकर के 35 दिन के बीच में कभी भी आ सकता है। आइडियली अगर देखा जाए तो जो पीरियड की साइकिल होती है वो 28 दिन की होती है, यानी कि आपको 28 दिन के बाद पीरियड आएगा। लेकिन ऐसा सबके साथ नहीं होता कि 28 दिन के बाद ही सबको पीरियड आ जाएगा, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। जो महिलाएं होती हैं उनकी जो लाइफस्टाइल होती है अलग-अलग होती है, उनके काम करने का तरीका अलग होता है, तो इन सारे फैक्टर्स पे पीरियड डिपेंड करता है। तो 27 दिन के 7 दिन पहले या 27 दिन के 7 दिन बाद तक अगर इसके बीच में आपको पीरियड आता है तो वो नॉर्मल है। इसके अलावा अगर आपको पीरियड में जो ब्लीडिंग होती है वो 2 से 8 दिन तक हो रही है तो वो नॉर्मल है। लेकिन अगर आपकी जो ब्लीडिंग होती है वो 2 से कम हो रही है, बहुत कम दिन की हो रही है, या फिर बहुत ज़्यादा 8 से बहुत ज़्यादा दिन तक हो रही है तो वो एबनॉर्मल है। इसका मतलब ये है कि आपके अंदर कोई ना कोई इंटरनल प्रॉब्लम डेवलप हो रही है जिसके लिए आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको पीरियड के दौरान दर्द होता है, अगर वो दर्द कम है तो वो नॉर्मल है, लेकिन अगर दर्द बहुत ज़्यादा है, आप बिस्तर से उठ नहीं पा रहे हैं, आप जो डेली लाइफ का काम है वो नहीं कर पा रहे हैं, आपका काम हैम्पर हो रहा है, बहुत ज़्यादा आपको मेंटल स्ट्रेस हो रहा है, तो वो नॉर्मल नहीं है। लेकिन अगर आपको एक दो दवाई, जो भी दवाइयाँ आप लेते हैं उसे लेने के बाद रिलीफ हो जाता है और आपका काम कोई हैम्पर नहीं होता है तो वो नॉर्मल है। अब बात करते हैं irregular periods की। अभी तक मैंने आपको नॉर्मल पीरियड के बारे में समझाया है। अगर आप नॉर्मल पीरियड के बारे में समझ गए हैं तो आपको irregular पीरियड समझने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। जैसा कि मैंने बताया सबकी साइकिल होती है, आपकी साइकिल जो भी हो, 28 डेज हो, 30 डेज हो, 32 डेज हो, जितने की भी साइकिल आपकी है, अगर उस साइकिल से काफ़ी जल्दी जल्दी पीरियड्स आने लगे हैं आपको, या फिर काफ़ी देर से पीरियड्स आ रहे हैं, तो ये irregular periods है, ये नॉर्मल नहीं है। दूसरी बात, जो आपकी ब्लीडिंग टाइम है, जैसे पहले आपको पाँच दिन तक ब्लीडिंग होती थी या चार दिन तक ब्लीडिंग होती थी, वो घट करके एक दिन दो दिन हो गई है, या फिर आठ दिन से बहुत ज़्यादा दिन तक आपको ब्लीडिंग हो रही है, तो वो इर्रेगुलर है, वो नॉर्मल नहीं है। तीसरा, जो आपका ब्लीडिंग का फ्लो है, जो आपके ब्लीडिंग का फ्लो पहले होता था उससे बहुत कम हो गया है या फिर फ्लो आपका बहुत ज़्यादा हो गया है, तो ये नॉर्मल नहीं है। ये जो भी तीन पैटर्न मैंने बताई हैं, अगर आपको इनमें से कोई भी दिक्कत और कोई भी परेशानी हो रही है तो ये नॉर्मल नहीं है, ये irregular periods है और इसके लिए आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए और जानना चाहिए कि कहीं इंटरनल कोई प्रॉब्लम डेवलप तो नहीं हो रही है। आई होप अब आपको समझ आ गया होगा कि irregular periods क्या होते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि irregular periods के कारण क्या हैं, ये क्यों होता है और कब होता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।